जोस्ति जोस्ति रभूब का दिद्धात्त नवरे तो जानेंगे कि आज सुभा की कारोबारिशत में कमुर्टी बज़ार के ऐसाख खुलता हो नजर आ रहा है आज अफते के आकरी कारोबार दिन किस कमुर्टी के अंदर कितनी मनि-तेजी बंती भी नजर आ रही है और उस पर expert की क्या रहा है इस अब जानने की कोशिश करेंगे सिलसिला बजार रुका में सबसब पहले शुरुबात करेंगे हम यहाँ पे non-agri communities में सोने और चांदी से तो बीत सेतर में हमने सोने चांदी की कीमतों में एक अच्छी रैली निकलते वे देखी थी आपको बता दें कि सोने चांदी में काफी ठीक ठाक लेवस देखने को मिले थे सोना पांच महिने के हाई पर कारुबा करता हो नजर आया था लेकिन यह जो US Consumer Price का जो डेटा निकल के सामने आया है वो ठीक ठाक है जादा है एकस्पेक्टेक्शन से जिसकी वज़ाद से सोने चांदी की कीमतों पर आज कुछ एक हलका दबाब बनता वा नजर आया है और दूसरा Base Matters की कीमतों में एक थोड़ी जो Investment है निवेश है वो बढ़ती भी नजर आया है कीमते और जादा बढ़ती भी नजर आ सकती है आपको बता दें कि सोना इस वक्त International Spot Market की अंदर 1858 डॉलर पर और सिल्वर 25.2 डॉलर पर कारवार करते नजर आ रहे है सोना और चांदी बुलियंस में दोनों ही आज एक हलका लाल निशान के साथ कारवार करते नजर आ रहे है बात करें यहाज से अगर कच्चे तेल की तो कच्चे तेल में हम देख रहे हैं WTI 80 डॉल पर और brand crude oil 82 डॉल पर कारवार करते नजर आ रहे हैं दोनों की कीमतों के अंदर international spot market के अंदर पहुने एक-एक फीजदी की गिरावट बनती नजर आ रही है देर असल इराक के जो oil minister हैं उनका बयान निकल के सामने आया है उन्हें जो बयान दिया है उसमें ये का गया है कि opaque plus का कच्चे तेल का उतपादन बढ़ाने का अभी कोई विचार नहीं है कच्चे तेल का उतपादन जितना है जो पहले से plans रखे गए हैं वो उसी पे ही follow करेंगे उसी के stick to रहेंगे और दूसरा उन्होंने 2021 की जो demand growth थी उसमें थोड़ा कमी करी है demand growth को थोड़ा घटाया है क्योंकि oil prices पहले से काफी high लग रहे हैं जिसकी वज़ा से आज कच्चे तेल की कीमतों में एक नर्मी देखने को मिल रही है demand oil prices high होने की वज़ा से थोड़ी कम की गई है उपेक दुआरा साल 2021 के लिए लेकिन जहां 2021 के लिए कम की गई है साल 2022 के लिए जादा की गई है बात करें यहां से अगर base metals की तो base metals में भी आम देख रहे हैं कि जो कीमते हैं आज ठीक ठाक बंती भी नजर आ रही है निकल में भी अच्छी खासी तेजी बंती नजर आ रही है तो आज सोना चांदी कच्छा तेल और base metals में क्या करके चलना सही रहागा आई जान लेते हैं रुपा जी से रुपा जी बहुत बहुत स्वाथ आप हमा के राम सीवी पर जी शुक्रिया रुपा जी देख रहे हैं सोना आज एक हलके से दबाव की साथ कारवा करते नजर आ रहा है बीत है सत्र में हमने सोने को पांच महीनी का ही पर जाते हुए देखा था आज देख रहे हलका दबाव है आपको क्या लगता है क्या यहां से कीमते अभी और दबाव में जाती ही नजर आएंगे या फिर यहां से सोना एक बार फीसे सस्थेनों के उननीस सो डॉलर का लेवल टच करेगा देखिए आज हलकी करेक्शन जरूर देखने को मिल रही है लेकिन अभी भी बजार 3G के साथ ही है आप देखिए 1860 डॉलर के उपर कल हमने सोने को जाते हुए देखा था लेकिन आज जो है बजार 1858 के आसपास कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है और उपरी सतरों पर एक मुनाफ़ा वसुली जरूर हावी होती हुई हमने देखिए है लेकिन मुझे लगता है कि ये अभी बजारों के अंदर यही लेवल जो है वो बने रह सकते हैं जब तक 1840 डॉलर के उपर सस्टेन है मार्केट तब तक इसके अंदर खरिदारी जो है लोटती हुई दिखाई दे सकती है अगर 1840 डॉलर का लेवल ब्रेक होता है तब थोड़ा सा प्रेशर जो है वो मार्केट में देखने को मिल सकता है हाग फिलाल में 1840 से लेकर 1860 की रेंज आज इंटर डे में बनती हुई फिलाल दिखाई दे सकती है तो मुझे लगता है कि डॉमेस्टिक मार्केट में भी जो लेवल है वो 48800 से लेकर 49200 की रेंज के बीच में फिलाल घुम्टे होई दिखाई दे सकते हैं तो इनी रेंज के बीच में आपको बाइंग करके चलना चीए 48800 के आसपास आए तो वहाँ पर ख्रदारी की रनिती बनाई जा सकते है आज इस तरह बात करेंगर कच्चे तेल की तो कच्चे तेल में देखने हैं आज कल के मुकाबले थोड़ा और दवाबनता हूं नजर आ रहा है जो इराक के जो ऑईल मिनिस्टर उनकी तरफ से बयान निकल के सामने आए इस साल 2021 में कच्चे तेल की जो डिमांड है वो जादा प्राइसे जैनी की वज़ा से कम रहेगी लेकिन 2022 में बढ़ेगी जिसका असर आज हम कच्छे तेल की कीमतों पर परतव देख रहे हैं आपको क्या लगता है क्या यहां से कच्छे तेल की कीमते और नीचे जाती में निज़र आ पाएंगी अभी फिलाल डिमांड फेक्टर तो अच्छा खासा दिखाई दे रहा है और आगे भी एक्सपेक्टर है कि तेजी जो डिमांड जो है वो देखने को मिल सकती है और बजारों में वापिस से जो है वो तेजी बन सकती है अभी दिखे सप्लाई को लेकर काफी question mark है कि अगर supply बढ़ती है तो prices down जाएंगे और अगर supply नहीं बढ़ती और demand इसी तरीके से globally demand बढ़ती रहती है तो prices को वापे से boost up में देखने को मिल सकता है अभी जो बजारों के अंदर trend देखने को मिल रहा है अभी आज गिरावट है उपर इस session में अच्छी तेजी आते हुए देखी थी लेकिन जैसे ही बजार बद हुए तो फिर वापे से गिरावट बनती हुए दिखाई दी और अभी expiry भी है इस मन्त की तो इसी वज़े से position is care of होती हुए भी वाइदा में फिलाल देखने को मिल रही है और international markets में देखें तो 80 दोलर के ओपर कुरूड अभी sustain है और जब रेंट की बात करें तो 82 दोलर के ओपर है तो 80 दोलर एहम support है अगर इसको break करता है तो फिर नीचे 80 दोलर तक लोड़क सकता है तो फिलाल intraday में थोड़ा वो दबाव है आज intraday में सेलिंग का कोल लिया जा सकता है जी इसे रुपजी बात करने के बेस मेटल्स की तो देख रहाज बेस मेटल्स में बजार हरे निशान पर कारोबार कर रहा है आपको क्या लगता है आज बेस मेटल्स में करें तो कोपर मुझे लगता है नीचे में 732, 728 के अराउंड जो है सपोर्ट ले सकता है ये दो लेवल्स है नीचे के लिए और वहीं उपर में 742 के उपर निकलता है तो 758 तक उपर जा सकता है वहीं अगर बात करें निकल की तो निकल भी देजी की तरफ है उसमें कोई बहुत जादा गिरावाट एक्सपेक्टेड नहीं है अगर गिरता भी है तो 1480 के आसपा सपोर्ट ले सकता है और उपर में 1540 से 1560 है लेकिन मुझे निकल में गिरावाट कम नजर आती है जो भी डिप मिले उसमें खरदारी करके चल सकते हैं जी रुपा जी आपकी तरफ से नौन एगरी कमुनिटीज में टॉपिक्स के रहेंगे आज के लिए और आने वाला कारुबारी सप्ता नौन एगरी कमुनिटीज के लिए क्याज़ साबित हो पाएगा आने वाले अगर सप्ता की बात करें तो काफी पॉजिटीव देखने को मिल सकता है स्पेश्वी बेस मेटल्स जो है मुझे लगता है कि नेक्स्ट वीक में एक अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई दे सकते हैं वहीं अगर देखा जाए सोना चांदी तो सोना चांदी में भी निचले सवरोपर खरदारी वापी से लोड़ती हुए हम देख सकते हैं तो अगले हफते में बेस मेटल्स के उपर नजर अकनी ची निचले सवरोपर खरदारी करके चलें और आज हफ्ते के आखरी कारोबारी दिन सभी commodities के उपर दवाव बन सकता है आज इंट्रडेम में भीखवाली करके चला जा सकता है जी तो ये तो बात करी थी हमने यापर नौनेगरी commodities की तो फिला सिलसला वजार होका में बस इतना ही लेकिन आप एंजाएगा ने क्योंकि खवरोग और सिलसला लगातर यहीं बना रहा है का मांगे राम सीवी पर